नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 4 नवंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शुक्रवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, शरद ऋतु है, कार्तिक कार्तिक महीना है, शुक्ल पक्ष की ग्यारहवीं तिथि है, पूर्व भाद्रपदा नक्षत्र है, योग व्याघात है। दिन का जो कर्ण है वह वनी है और जो रात का कर्ण है वह विष्टि है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह सात बजकर सत्तावन मिनट से लेकर नौ बजकर इक्कीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से लेकर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर दस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर दो बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर चार बजकर बाईस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा कुंभ राशि में भ्रमण करेगा और शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा मीन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा मंगल के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार गुरु और नेपच्यून के साथ युति योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा गुरु और नेपच्यून के साथ युति योग करने जा रहा है और आपके तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपको बहुत ही सोच समझ के काम करना होगा। जो भी महत्वपूर्ण काम है आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। आपके अंदाज आज के दिन चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम छोटे हो या बड़े, आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा सा महत्वपूर्ण साबित होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम जो कि आपके जॉब से रिलेटेड है, आपके कार्य क्षेत्र से रिलेटेड है, आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। हालांकि शाम के बाद का जो समय है उसमें आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। आज के दिन घूमना फिरना भी हो सकता है। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे लोग होंगे उनसे आपको कुछ अच्छी मदद मिल सकती है, आपके काम की वाहवाह भी हो सकती है। सिर्फ आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है और आपके व्यय भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। शाम के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। शाम के बाद के समय में आपके ट्रैवलिंग वगैरह काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं। उस प्रकार जो काम नहीं बन रहे उसके संदर्भ में वो जो काम है वो आप हाथ में ले सकते हो। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। कुल मिला के देखा जाए तो शाम के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग भी करने जा रहा है और आपके लाभ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें और आप में कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग वगैरह हो सकती है। आपको उसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में भी छोटे मोटे प्रॉब्लम आ सामने आ सकते हैं। उसी प्रकार शाम के बाद का जो समय है उसमें आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है या फिर कोई अच्छा टाइम स्पेंड आउट भी हो सकता है। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके दशम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। कार्य क्षेत्र के जो सहकर्मी होंगे उनके साथ भी आपको थोड़ा सा सावधानी बरतनी आवश्यक होगी। शाम के बाद का जो समय है उसमें आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में सिर्फ ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा और आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ केंद्र योग भी करने जा रहा है। षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग भी करने जा रहा है। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं। वो इंट्यूशंस आपके, आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेट करने वाले होंगे। अगर उस पर आप काम करते हो तो भविष्य में जाके आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। उसी प्रकार शाम के बाद का जो समय है उसमें जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें भी हो सकती हैं, लेकिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है। बस उसी को, उसी के ऊपर आपको ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है और आपके अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके आज के दिन आप थोड़ा घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। शाम के बाद का जो समय है वो काफ़ी अच्छा साबित होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ शाम का जो समय है वो काफ़ी अच्छे तरीके से कट सकता है, लेकिन स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में आपको ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। मानसिक शांत शारीरिक तनाव में आप आ सकते हो। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी नहीं करना। हालांकि आज का जो दिन है थोड़ा सा बिजी डे आपके लिए हो सकता है, लेकिन कोई भी महत्वपूर्ण काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। दोपहर के बाद का जो समय है या फिर शाम के बाद का जो समय है उसमें आप घर पर रहना पसंद करोगे और घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो भी काफ़ी अच्छी देखी, देखी जाएगी। सिर्फ आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग भी करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आज के दिन पैसे के मामलात में किसी भी प्रकार के बड़े फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन या फिर इन्वेस्टमेंट या फिर खर्चे आज के दिन नहीं करना। शाम के बाद का जो समय है वो काफ़ी अच्छा साबित होगा। शाम के बाद आपका घूमना फिरना भी हो सकता है। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन कुल मिलाकर देखा जाए तो आज के दिन आपको थोड़ा सा सजग सावधान रहना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि कुंभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग भी करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है स्ट्रेसफुल साबित हो सकता है। अनवांटेड स्ट्रेस आज के दिन आपको आ सकते हैं। आपको स्वयं पर कंट्रोल करना ज़्यादा आवश्यक होगा। शाम के बाद का जो समय है उसमें आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार है उनसे गपशप हो सकती है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर उन्नीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा और आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। काफ़ी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आज के दिन छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन आज के दिन आपको कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह आ सकते हैं और वो बात आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगी। शाम के बाद का जो समय है उसमें आपका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत ही अच्छा देखा जाएगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। तो दोस्तों, ये था दिनांक 4 नवंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।